तो आज की इस वीडियो में हम जो TRX है हमारे पास, TRON जो cryptocurrency है ये वाली आठ सौ छप्पन रुपये की, इसे हम सेल करने वाले हैं binance P2P के अंदर। तो सिंपली आपको पता ही है क्या प्रोसीजर होता है, जो भी आपके पास crypto होती है उस पर सिंपली आपको क्लिक करना होता है और यहाँ ये ऊपर बाय सेल लिख के आ जाता है, यहाँ पे सेल पे सिंपली क्लिक कर देना होता है। और अगर आप ऐसा चाहते हैं कि आपके हिसाब से आप खुद चूज़ करके जिस बंदे को आप चाहो उसे आप सेल करना चाहते हो अपनी मर्जी के मुताबिक, तो भी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपको यहाँ ये ऊपर जो कोने में छोटा सा आइकन है इस पर क्लिक करना होता है। ये नीचे binance प्रो लिख के आ जाता है, इस पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपका ये जो प्रो binance का प्रो वर्जन होता है वो यहाँ पर ऑन हो जाता है, वर्किंग हो जाता है। यहाँ पर सिंपली आपको इस पर डिपॉजिट पे क्लिक करना है, ये P2P जो लिखा हुआ है वजीरेक्स जो binance P2P, इस पर क्लिक करना है और कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस पर क्लिक करके और यहाँ पर आपका TRX इस पर सेलेक्ट कर लेना है। हमारे पास TRX है, हमें सेल करनी है। ऊपर ये सेल बाय सेल लिखा है, इस पर सेल कर देना है। उसके बाद आप इनमें से किसी को भी क्लिक करके यहाँ पर सेल कर सकते हो आप अपनी मर्जी के हिसाब से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ लिमिट होती है, उसका आपको ध्यान रखना होता है, अठारह हज़ार, दस हज़ार और ये सारी लिमिट्स होती हैं, तो इनका आपको ध्यान रखना है। इनमें आप जिसको चाहो आप उसको यहाँ पर सेल पे क्लिक करके उससे आप बाइंग और सेलिंग कर सकते हो। लेकिन हम यहाँ पर डायरेक्टली ही करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। binance लाइट पे दोबारा मैं कर लूँगा यहाँ पर, और अब हम यहाँ पर अपना जो TRON है उसे सेलेक्ट करके सेल करते हैं। तो आठ सौ तिरानवे रुपये का है, सिंपली इस पर क्लिक करना है, सेल पे क्लिक करना है। हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा ही हमें सेल करना है। नाइन्टी एट हमारे पास TRX हैं, सेल पे सिंपली क्लिक कर देना है। और यहाँ पर यूपीआई सबसे आसान मेथड है। अगर मैं दो रुपये और कमाना चाहूँ, बचाना चाहूँ तो मैं IMPS भी कर सकता हूँ, लेकिन यूपीआई सबसे ज़्यादा मतलब कारगर होता है। पेटीएम का इस्तेमाल करके ही करना है। आपको भी ये चीज़ ध्यान रखनी होगी कि जो भी यूपीआई आपने यहाँ पर दे रखी है उसी ऐप से ही आप ट्रांसफ़र करना, नहीं तो दिक्कत आ जाएगी। नहीं तो आपने अगर पेटीएम दे रखा है, फ़ोनपे से कर दिया, तो जो सामने बंदा बैठा हुआ है ना वो फिर आपको चोचलेबाजी करेगा। वो हो सकता है कुछ समझाए पढ़ाए कि ये नहीं था, तुमने ये कर दिया वो कर दिया। तो आपको बिल्कुल उसी ट्रैक पे चलना है जो आपने दी है डिटेल्स, उसी डिटेल के साथ ही आपको यहाँ पर बाइंग या सेलिंग करनी है। तो मैं पेटीएम से ही करूँगा, मैंने पेटीएम यूपीआई आईडी दे रखी है। कन्फर्म पे सिंपली क्लिक कर देना है। थोड़ी सी यहाँ पर लोडिंग होगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और waiting for the buyer payment, confirm पे। और यहाँ पर ये बाबा बिटकॉइन नाम से बंदा है और वरिड TRX पे इसने यहाँ पर पहले से ही एक मैसेज डाल रखा है, देखते हैं क्या लिख रखा है इसने। ये काफ़ी लंबा मैसेज इसने डाल रखा है, ये भी आपको एक बार पढ़ लेना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
और जब आपको अमाउंट रिसीव हो जाए, जैसा कि यहाँ पर इसने लिख रखा है, ऑनलाइन है ये बंदा, बाबा बिटकॉइन करके बंदा है, अगर मैं चाहूँ तो इसकी डिटेलिंग्स भी, ये यहाँ पर मेरे पास मैसेज आ गया और इनने भेज दिया मुझे आठ सौ तीस रुपये यहाँ पर मेरे को आ चुके हैं। ये देखो आठ सौ तीस रुपये बैंक में भी आ चुके हैं और यहाँ पर पेटीएम पे भी आ चुके हैं। तो मैं रिसीव्ड कर चुका हूँ। कितना जल्दी चुटकी में काम हो गया। पेमेंट रिसीव्ड पे सिंपली क्लिक कर देना है। I have received, नीचे वाले पे क्लिक करना, I have received and verified the following amount, simply इस पर क्लिक कर देना है, रिलीज़ कर देना है। यहाँ पर आपका सिंपली जो अमाउंट होगा वो रिलीज़ हो जाएगा बिल्कुल स्मूथली। लेकिन ध्यान रखना, जैसा कि मैंने आपको बताया, जब पेमेंट रिसीव हो जाए, मेरे पास यहाँ मैसेज आ गया था तभी मैंने यहाँ पर पेमेंट रिसीव करी है। अब मैंने ऑथेंटिकेटर ऐप दे रखी है, तो मुझे ऑथेंटिकेटर ऐप से जाके यहाँ पर अपना ऑथेंटिकेशन का जो कोड है वो भी डालना पड़ेगा। तो ये डालने के बाद यहाँ पर सेंड हो गई है, आठ सौ तीस रुपये मेरे पास पहुँच भी चुके हैं। पॉजिटिव रिव्यू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और मैंने इसको भेज दिया। अब मेरा यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार जाके, नेक्स्ट फिनिश, और ये ऑर्डर कंप्लीटेड बिल्कुल ही हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ये। अब यहाँ पर थोड़ी देर हो सकता है रिफ़्रेश होने में टाइम लगे, लेकिन ये रिफ़्रेश हो जाएगा। तो अब मेरा टी आर एक्स गया। तो इस तरह से मुझे सेलिंग करनी है। आपको मैंने दिखाया पूरा का पूरा प्रोसीजर बिल्कुल स्मूथली, ऐसे चुटकियों में ट्रांसफ़र वगैरह हो गया, पैसे भी रिसीव हो गए आठ सौ तीस रुपये। आपको यहाँ पर मैंने विद प्रूफ दिखा भी दिया था। अब जो बातें ध्यान रखने वाली हैं वो मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ। देखो, उस बंदे ने मुझे पेटीएम से ही करा, आपने देखा होगा मैंने जब आपको दिखाया यहाँ पर, तो उसने पेटीएम से ही मुझे अमाउंट सेंड करा था। आपको भी ये गलती बिल्कुल नहीं करनी कि आप किसी और से पेमेंट मेथड, जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ क्लिक करके, और पेमेंट में ये सेटिंग्स होता है, इस पर सिंपली क्लिक करके ऊपर आके यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाता है ये पेमेंट मेथड्स का। ये यहाँ पर जनरल में पेमेंट मेथड्स का ऑप्शन हो जाता है, P to P payment methods का ये ऑप्शन हो जाता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पेटीएम की जो है आईडी दे रखी है, तो मुझे पेटीएम से ही उस बंदे ने सेंड करा। अगर मैं फ़ोनपे की देता या कोई और वाई बी एल I D देता या ए एक्स वाली कोई आईडी देता तो ये उससे मुझे सेंड करता। मुझे भी इन बातों का ध्यान रखना है। अगर मैं यहाँ तो सेलिंग कर रहा था, अगर मैं बाइंग भी करने जाऊँ तो मुझे जो उस बंदे ने मुझे आईडी दे रखी होगी ना, मुझे वैसे ही ट्रांसफ़र करनी है जो आईडी मैंने यहाँ यूपीआई में दे रखी है। मुझे पेटीएम, अगर मैं मान लेते हैं यूपीआई करने जा रहा हूं तो मुझे पेटीएम से ही यूपीआई करनी चाहिए अगर मैं बाइंग करने जाऊंगा तो, ठीक है। जैसे उस बंदे ने पेटीएम से ही करी, क्योंकि उसने अपना जो पेमेंट मेथड होगा उसके अंदर ये यूपीआई वाली सेटिंग्स में उसने पेटीएम ही दिया होगा, इसीलिए उसने पे, पेटीएम से करी। अगर आईएमपीएस से करो तो उसी सेम बैंक अकाउंट से, बैंक ट्रांसफ़र से करो तो उसी सेम बैंक अकाउंट से। इन बातों का खास कर ध्यान रखना है, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। बाकी इतना ही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको कुछ भी जानने को मिला तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आपका कोई सवाल है तो ज़रूर उसे कमेंट कर दीजिए, आपको आपके सवाल का जवाब जल्द से जल्द मैं देने की कोशिश करूंगा। Telegram Channel को हमारे ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिए। binance ऐप को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक मिल जाएगी।
चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।